वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और हाँ, बेल आइकन भी प्रेस करें।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा dhyeya ias team की ओर से आपका स्वागत करता हूं dhyeya tv पर। हम बात करेंगे DAILY CURRENT AFFAIRS के अपने प्रोग्राम पर, जैसा कि हम प्रतिदिन करते आए हैं। इस वीडियो में मैं दो टॉपिक डिस्कस कर रहा हूं। पहला जो टॉपिक है इसमें हम बात करेंगे जेनेटिकली मॉडिफाइड रबर के विषय में, समझेंगे कि GM रबर इस समय चर्चा में क्यों बना हुआ है। वहीं जो दूसरी खबर है उसमें हम बात करेंगे जापान के विषय में और समझेंगे जापान ने सप्ताह में केवल 4 दिन कार्य करने की नीति क्यों आगे बढ़ाई है, इसके क्या क्या मायने हैं। आइए इन्हीं दोनों खबरों को एक एक करके विश्लेषित करते हैं। जेनेटिक इंजीनियरिंग का प्रयोग कर किसी फसल या पौधे के जीन में परिवर्तन करके जो फसलें या पौधे विकसित किए जाते हैं उनको बोला जाता है जेनेटिकली मॉडिफाइड फसल या पौधा। आसान शब्दों में कि मान लेते हैं आपके पास एक पौधा है, उस पौधे में कुछ खामियां हैं। खामियां जैसे ये हो सकती है कि उसकी उत्पादकता कम है, या उस पर जो भी फल लगता है या जो भी फूल लगता है उसकी जो क्वालिटी है वो बहुत अच्छी नहीं है, या फिर जैसे ही थोड़ा सूखा मौसम आता है वह पौधा समाप्त हो जाता है, सूख जाता है, ख़त्म हो जाता है, या फिर अन्य किसी भी कारण से आप अगर किसी पौधे में कुछ परिवर्तन करना चाहते हैं तो इसके लिए जेनेटिक इंजीनियरिंग का प्रयोग करके उस पौधे के जीन में अर्थात उसके डीएनए में कुछ परिवर्तन करेंगे और जब परिवर्तन करके नया पौधा आपके पास आएगा तो इसी पौधे को बोलेंगे जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स या फसल। अब यह जो पौधे होते हैं इनमें क्या किया जाता है कि जीन में परिवर्तन किया जाता है। स्वाभाविक है एक पौधे में दूसरे किसी पौधे का जीन डाला जाता है या दूसरे किसी जीव का डाला जाता है, जिससे उस पौधे में कई तरह के जीन अन्य आ जाते हैं जो कि पहले उसमें नहीं थे। तो इसमें क्या हुआ, जीन में परिवर्तन किया गया और इसके लिए सहारा किसका लिया जाता है, बायोटेक्नोलॉजी और बायो इंजीनियरिंग का इसमें सहारा लिया जाता है। इससे क्या होता है, जब पौधे में नया जीन नया डीएनए आता है तो उसमें हम मन चाहे गुणों को डाल सकते हैं, अर्थात जो हम जीन डाल रहे हैं हमको पता है कि वह किस प्रकार का जीन है, उससे क्या क्या लाभ हमें प्राप्त होंगे। तो इससे क्या होता है कि जो पौधे होते हैं उनको हम कीटों से बचा सकते हैं, उनको बीमारियों से बचाते हैं, उनको सूखे से बचाते हैं, या जलवायु परिवर्तन के नकारात्मक प्रभाव से उस पौधे को बचा सकते हैं। साथ ही साथ उसमें हम कुछ ऐसे जीन डाल सकते हैं जिसमें उस अधिक पोषक तत्व आ जाएं, उसके जो गुणकारी लाभ हैं वह बढ़ जाएं, उसकी उत्पादन क्षमता में वृद्धि हो जाए। तो इससे क्या होता है कि जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स हैं वर्तमान समय में देखा जाए तो जो हमारी खाद्य आवश्यकता है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ आपने देखा होगा कई ऐसे बंजर भूमि हैं जहां पर सामान्य पौधे उत्पन्न नहीं हो सकते, लेकिन हम वहां पर जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स का उत्पादन कर सकते हैं। साथ ही साथ हम कम समय में पौधों में जो है कि उत्पादकता में वृद्धि कर सकते हैं, उसके पोषण को बढ़ा सकते हैं। और एक चीज़ और है, जैसे जैसे क्लाइमेट चेंज या ग्लोबल वार्मिंग का इम्पैक्ट पड़ रहा है तो जो पौधों की उत्पादकता या उसमें जो नकारात्मक प्रभाव देखा जा रहा है उसको भी हम रोक सकते हैं। इसका जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स का जो पहला प्रयोग हुआ था 1982 में हुआ था तंबाकू के फसल पर, और 1986 में इसका जो फील्ड परीक्षण प्रारंभ हुआ था फ्रांस और अमेरिका में। इस समय आपने सुना होगा हमारे पास बीटी कपास है, जेनेटिकली मॉडिफाइड सरसों है, बीटी बैगन है, कुछ जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स के नाम आपने सुन रखे होंगे। अभी क्या हुआ है, हाल ही में रबड़ अनुसंधान संस्थान द्वारा विश्व के पहले आनुवांशिक रूप से संशोधित रबर प्लांट को असम में स्थापित किया है। अर्थात एक रबर का पौधे को क्या किया गया है, प्लांट किया गया है, और कहाँ किया गया है, असम में किया गया है। इसका विकास किसके द्वारा किया गया है, RRII अर्थात जो है कि rubber research institute of India के द्वारा इसका विकास किया गया है। और स्वाभाविक है, जैसा कि हमने बताया, इसके लिए क्या किया गया था, लंबे समय तक जैव प्रौद्योगिकी प्रयोगशाला में प्रयोग किए गए और कई तरह के जीनों को इसमें डाला गया। दरअसल जो पूर्वोत्तर क्षेत्र है इसमें पहले से रबड़ का उत्पादन होता है, लेकिन अब जो हमने जीन में परिवर्तन कर दिया है तो इससे क्या होगा, वहां पर उत्पादकता बढ़ेगी। परिवर्तन हमने क्या किया है, जो प्राकृतिक रबर था उसमें हमने क्या किया है, मैग्नीज युक्त सुपर ऑक्साइड डिसम्यूटेज, जिसको हम शॉर्ट में MnSOD बोलते हैं, इस जीन को डाला गया। तो यह जो मैग्नीज युक्त सुपर ऑक्साइड डिसम्यूटेज है, इससे क्या होगा कि जब वहाँ पर जो सूखे की कंडीशन होगी या जो है कि वहाँ पर ऐसी कंडीशन होगी जिसमें अधिक वर्षा नहीं हो रही है और उसमें क्या होता है, मिट्टी में नमी कम है, तो ऐसे कंडीशन में भी ये रबर का पौधा समाप्त नहीं होगा, सूखेगा नहीं। क्योंकि जो रबर का पौधा है आपको पता है यह आर्द्र क्षेत्रों में अर्थात जहाँ पर वर्षा ज़्यादा होती है, हमेशा नमी रहती है, वहाँ पर उत्पन्न होता है। लेकिन आपको पता है कि जो पूर्वोत्तर क्षेत्र है उसकी जलवायु ठंडी है, वर्षा जो है कि मानसून के समय कुछ माह होती है, अन्यथा वहाँ पर जो है कि ठंड का समय रहता है और जो नमी है मिट्टी में वो कम रहती है। ऐसे में हमने क्या किया, जब MnSOD को इसमें अर्थात एक जीन को डाला, यह क्या करेगा कि जो विषम परिस्थितियां होती हैं उस पौधे के लिए उसमें भी उसको बचाएगा और साथ ही साथ वो पौधा क्या करेगा, सर्वाइव कर पाएगा। और जो पूर्वोत्तर क्षेत्र है उसमें जो पहले से पौधों का उत्पादन होता है उसमें चूंकि पूर्वोत्तर क्षेत्र में शुष्कता की अवधि ज़्यादा है तो जो पौधों का विकास होता है लंबा समय लगता था, अब वो लंबा समय कम लगेगा और इससे क्या होगा, जो पौधे का जो मैच्योरिटी फेज है वह जल्दी आएगा, लाभ ज़्यादा प्राप्त होगा जो कि पहले कम प्राप्त होता था। ये सब हुआ है भारत सरकार के द्वारा 2019 में अपनाए गए राष्ट्रीय रबर नीति के तहत। और जो राष्ट्रीय रबर नीति 2019 में अपनाई गई थी ये कहती है कि भारत में प्राकृतिक रबर के उत्पादन क्षेत्र का विस्तार किया जाएगा, रबर उद्योग को बढ़ावा दिया जाएगा, रबर का जो मूल्य समर्थन किया जाएगा, चाहे वो प्रोडक्शन के लेवल पर हो या फिर उससे प्राकृतिक रबर को किसी अन्य चीज़ में कन्वर्ट करने के रूप में हो। इसी के साथ साथ रबड़ की नई किस्म का विकास करना, नया रोपण करना, पुनर्रोपण करना आदि सभी चीज़ों का उल्लेख जो है कि इसमें किया गया है। और इसी नीति के तहत लंबे समय से प्रयास किया जा रहा था कि हम जेनेटिकली मॉडिफाइड रबर को प्लांट करें और उसी के तहत यह किया गया। जो प्राकृतिक रबर है उसके विषय में कुछ जान लीजिए। ये जो प्राकृतिक रबर है, आपको पता है कि जो भूमध्य रेखीय क्षेत्र है, इक्वेटर वाला क्षेत्र है, या फिर जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है, उसमें यह पौधा उत्पन्न होता है। उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में जहां पर वर्षा ज़्यादा होती है, अन्यथा भूमध्य रेखीय क्षेत्र में सर्वाधिक अनुकूल इसके होता है। इसके लिए आर्द्र और नम जलवायु चाहिए। इसका मतलब क्या है कि 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक हमेशा इसको तापमान चाहिए और जो वर्षा है वह जो है कि 200 सेंटीमीटर से अधिक चाहिए। इसके लिए जो उपजाऊ मिट्टी होती है वह होती है जलोढ़ मृदा अर्थात एलुवियल सॉइल, और जहां पर अच्छी जल निकासी की व्यवस्था होती है वहीं ये पौधा विकास कर पाता है। इसके लिए कुशल और अधिक श्रम की आवश्यकता होती है। इसके जो प्रमुख उत्पादक देश हैं इंडोनेशिया, मलेशिया, थाईलैंड, वियतनाम, चीन और भारत आपको देखने को मिलेंगे। भारत में अगर देखा जाए तो इनका विकास सर्वाधिक कहाँ पे दिखाई देगा? जो कोस्टल स्टेट हैं, तटीय राज्य हैं, और तटीय राज्य जो दक्षिण के हैं, चूंकि यहाँ की जो क्लाइमेट है वही है, अधिक गर्म जलवायु है, आर्द्रता ज़्यादा रहती है, समुद्री प्रभाव रहता है। इसी के कारण केरल, तमिलनाडु, कर्नाटका में ही ज़्यादा इसका उत्पादन होता है। जिसके जो प्रमुख उपभोक्ता हैं उसमें चीन, भारत, अमेरिका और जापान आते हैं। भारत में जो पहला रबर का बागान लगाया गया था 1902 में लगाया गया था और इस समय भारत में जो रबर का उत्पादन उसको बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है। वर्तमान समय में भारत जो है कि रबर का सबसे बड़ा छठवां उत्पादक है। आपको पता है कि भारत में जो ये बागानी कृषि होती है इसमें 100% FDI अर्थात फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की अनुमति है और इसी के तहत जो है कि रबर भी आता है। I hope आप समझ पाए होंगे संक्षेप में। अब हम बात करते हैं जापान में अब सप्ताह में केवल 4 दिन कार्य करने की नीति के विषय में। तो जापान जाना जाता है अपने मानव संसाधन अर्थात ह्यूमन रिसोर्स के लिए, जो है कि मानव स्किल्ड अपनी प्रतिभा के लिए विख्यात है। जापानी लोग दुनिया में सर्वाधिक उत्पादनशील माने जाते हैं, सर्वाधिक अनुशासित माने जाते हैं। यह लोग अपने देश को निप्पॉन अर्थात सूर्योदय का देश बोलते हैं, क्योंकि पूरब में सूर्योदय यहाँ पहले होता है। लेकिन इसकी एक विशेषता और है कि यह जो देश है छोटा सा द्वीपीय देश है, यह रिंग ऑफ फायर पर स्थित है। रिंग ऑफ फायर वह क्षेत्र है जहाँ पर ज्वालामुखी सबसे ज़्यादा आते हैं, भूकंप ज़्यादा आते हैं और ज्वालामुखी भूकंप ज़्यादा आने की वजह से यहाँ पर सुनामी भी ज़्यादा आती है। बावजूद यह लोग कितने मेहनती हैं कि हर तरह की चुनौतियों का सामना करके अपने आप को हमेशा ऊपर रखने का प्रयास करते हैं। यह जो लोग हैं यह मेहनत और उत्पादन क्षमता पर भरोसा रखते हैं। इसी के कारण आपने देखा था कि 2011 में जब यहाँ पर सुनामी आई तो कितना नुकसान हुआ था, लेकिन 6 महीने के अंदर पूरे शहर को उन्होंने उसी रूप में कन्वर्ट कर दिया। यहाँ पर 5 द्वीप हैं, होक्काइडो, होन्शू, जो है कि शिकोकू, क्यूशू और ओकिनावा, ये शिकागो गलत लिख गया है ना, ठीक है। तो ये अगर जापान का आप देखें जीडीपी का आकार देखें तो लगभग जो है कि 6 ट्रिलियन डॉलर के पास में है, लगभग हमसे लगभग दोगुना भी कह सकते हैं। जापान में जो है कि छुट्टी लेना एक खराब संस्कृति का प्रतीक माना जाता है। जैसा कि हमने कहा, यह जो लोग हैं सर्वाधिक उत्पादनशील हैं, हमेशा कार्य करना पसंद करते हैं, अनुशासन के साथ कार्य करते हैं। 12 घंटे की जॉब है तो उसमें आधे घंटे ब्रेक के छोड़कर पूरा जो है कि 11.5 घंटा पूरा ये मेहनत से जॉब करते हैं। 1970 के दशक में यहाँ पर एक शब्द उत्पन्न हुआ जिसका नाम है कारोगी। कारोगी का अर्थ होता है काम करते करते मर जाना। और आजकल की यहाँ की जो जनरेशन है उस जनरेशन में जो खास करके 1970 के दशक में कार्य करने में आगे बढ़ी, उस जनरेशन में देखा जाता है कि वह छुट्टी लेना पसंद नहीं करते। 2018 में सालाना छुट्टियों में से 52.4% लोगों ने ही छुट्टियां ली, वो भी आधी से कम छुट्टियां ली, पूरी नहीं। जापानी जो समाज है वह व्यक्तिवाद की जगह समूहवाद का समर्थन करता है और इसीलिए यह कहा जाता है, वह माना जाता है कि अगर कोई व्यक्ति एक छुट्टी लेगा तो अन्य पर क्या होगा, चूंकि उन्हें प्रोडक्शन उतना ही रखना है तो अन्य लोगों को ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, इसलिए कोई छुट्टी वहाँ पर नहीं लेता। लेकिन अब जापान सरकार ने कोविड और उसके बाद की चीज़ों को समझते हुए यह डिसाइड किया है कि देश में अब 4 दिन कार्य करने का लागू होगा नियम, अर्थात सप्ताह में 4 दिन कार्य करना होगा। कर्मचारी ही ये निर्णय लेंगे, अर्थात काम करने वाले ही लोग निर्णय लेंगे कि वो सप्ताह के कौन से 4 दिन कार्य करेंगे। उद्देश्य इसका है कि जब लोगों को कार्य कम करना पड़ेगा तो इससे क्या होगा, उनकी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, वो सीख पाएंगे, अपने परिवार को समय दे पाएंगे, साथ ही साथ अपने स्किल और बहुत से क्षेत्रों में इनोवेशन वह ला पाएंगे। ये इसका उद्देश्य है। हाँ, जो सत्ताधारी लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी है उसका मानना है कि अलग अलग कार्यशैली में कार्य करने से स्किल डेवलप करने का समय मिलेगा, परिवार को समय मिलेगा। लेकिन यहाँ के थिंक टैंक, थोड़ा सा टाइपिंग एरर, थिंक टैंक का मानना है कि जो नीति है सफल होना नहीं हो पाएगी। कारण यह है कि यहाँ के लोग जो है कि का छुट्टी लेना पसंद नहीं करते, बहुत जरूरी काम होने पर ही कोई व्यक्ति यहाँ पर छुट्टी लेता है, तो इसलिए लोग 3 दिन पर घर पर रहना स्वीकार नहीं करेंगे। और कंपनी के प्रबंधकों का मानना है कि लोग कार्य को लेकर छुट्टी से, अर्थात जब 4 ही दिन कार्य करना होगा तो जब छुट्टी के बाद वो लौटेंगे तो उनमें कार्य का उत्साह होगा, लेकिन उसकी उत्पादकता उनके बढ़ जाए ये जरूरी नहीं है। और इसी के साथ साथ इनका कहना है कि इससे तो क्या होगा, कर्मचारियों का अभाव उत्पन्न होगा, उत्पादन घटेगा और जापान की अर्थव्यवस्था पर निगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है। ये भी कहना है कि अगर जो है लोग 4 सप्ताह में 4 दिन कार्य करेंगे तो लोगों के वेतन में कटौती की जाएगी और इससे लोगों की आय पर खराब असर पड़ेगा और फिर लोग क्या करेंगे कि यहाँ से माइग्रेशन करेंगे। और साथ ही साथ जो छोटे और मझोले उद्योग हैं उन पर भी नीति थोपी जाएगी तो क्या हो जाएंगे, बर्बाद हो जाएंगे। इस तरह से यह कहा गया है कि अगर इस नीति को आगे बढ़ाया जाता है तो कई तरह की जो है कि सांस्कृतिक समस्याएं, सामाजिक और आर्थिक समस्याएं जापान में उत्पन्न हो सकती हैं। हालांकि जापान के स्वास्थ्य, श्रम और कल्याण मंत्रालय का कहना है कि श्रमिकों को मानसिक और शारीरिक दोनों तरह से तरोताज़ा रखने के लिए नीति लाई गई है और ये बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई गई। मेरा आपसे प्रश्न है कि क्या आपको लगता है कि जापान जैसे देश में ये 4 दिन की जो नीति है सही या नहीं? आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, लेकिन तार्किक तौर पर बताइएगा, हवा में आप अपना आंसर मत दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.